Hello students, welcome to study master. I am GS Rai. और थोड़े दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर मैंने बताया था कि हरियाणा सिविल सर्विसेज के अंदर नई वैकेंसीज ऐड होने वाली हैं। तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने कमेंट किया था कि सर आपके पास क्या प्रूफ है कि इसके अंदर ऐड होंगी। अभी एक और नोटिस आया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, इसके अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है, उसके बाद आगे क्या-क्या हो सकता है, वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा और आपको सारी चीज़ें समझाऊंगा। उसके बाद आप लोगों ने सारी चीज़ें समझने के बाद अपनी तैयारी को स्टार्ट कर देना है और जो पहले से तैयारी स्टार्ट जिन्होंने कर रखी है वो कंटिन्यू रखेंगे और पढ़ाई करते रहेंगे। सबसे पहले आप लोगों को एक इन्फॉर्मेशन है कि study material, notes, test series या फिर क्वेश्चन बैंक, अगर आप लोग हरियाणा सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं, आपको अगर इनमें से किसी भी चीज़ की जरूरत है तो आप लोग हमारे फोन नंबर नोट कर सकते हैं nine eight nine six one six zero nine five six, nine eight nine six one six zero nine five six. तो ये हमारे फोन नंबर है, इस पे आप लोग WhatsApp करके जो है सारी डिटेल पता कर सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स फोन भी करते हैं लेकिन फोन का रिप्लाई कई बार नहीं किया जाता क्योंकि बहुत सारे फोन आते हैं। तो आप लोग WhatsApp पे मैसेज कर दीजिए, आपको तुरंत रिप्लाई आ जाएगा। और कोई डाउट हो तो आप लोग यहाँ पर पूछ सकते हैं और कमेंट बॉक्स में आप लोग जो है कमेंट करके अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं। तो अपनी तैयारी को अगर मजबूती देनी है, अगर आपने उस लेवल की तैयारी करनी है तो आपके पास हरियाणा सिविल सर्विसेज के अकॉर्डिंग ही study material होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप लोग जो है एसएससी की तैयारी कर रहे हैं तो HCS पास कर लोगे, ऐसा नहीं हो पाएगा। या फिर आप लोग यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग लगता है कि HCS क्लियर हो जाएगा, नहीं। अगर आप HCS के लिए पढ़ रहे हैं तो उस लेवल की ही स्टडी करनी पड़ेगी, उसके पुराने पैटर्न चेक करने पड़ेंगे, पुराने पेपर देखने पड़ेंगे। तो आप लोग समझदार हैं, ये सारी चीजें समझते हैं। चलिए, ये फ्रॉम किसकी तरफ से आया है? To chief secretary to Haryana government. तो हरियाणा गवर्नमेंट के चीफ सेक्रेटरी की तरफ से लेटर है किसको? हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के सेक्रेटरी को। उन्होंने क्यों दिया है ये, उसमें क्या लिखा हुआ वो बताता हूँ। इसके अंदर बताया गया Haryana civil services executive branch and allied services 2022। अब यहाँ पर बच्चों की कंफ्यूजन स्टार्ट कि 2021 और 2022 में क्या फर्क है। बच्चों 2022 की वैकेंसी अब ये जो लेटेस्ट है ये है, इससे पहले जो 24 जुलाई को आपका पेपर शेड्यूल किया गया है वो 2021 का है, उसका नोटिफिकेशन 2021 के अंदर आया था। तो आपको ये चीज समझ आनी चाहिए कि अभी जो 24 जुलाई को पेपर शेड्यूल किया गया वो 2021 है, हरियाणा सिविल सर्विसेज 2021, और ये 2022 का नोटिस है। और इसके अंदर ये नोटिफिकेशन नहीं है, क्या है ये डिमांड लेटर है, उन्होंने डिमांड भेजी है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन को। आगे क्या क्या हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन कर सकता है, क्या करेगा, वो मैं सारी चीजें आपको डिटेल से बताऊंगा। पहले आप लोग देख लीजिए कि कौन कौन सी वैकेंसीज इसके अंदर आने वाली है। हरियाणा सिविल सर्विसेज के अंदर एग्जीक्यूटिव ब्रांच जो है 10 वैकेंसीज है एसडीएम की, डीएसपी की 6 पोस्ट है, ईटीओ की 4 है, डीएफएससी की 2, फिर ये तहसीलदार क्लास ए तहसीलदार इसकी यहाँ पर 4 है, एपीसीएस 2 पोस्ट है, एईटीओ 13, बीडीपीओ 8, ट्रैफिक मैने ये ट्रैफिक मैनेजर की 3, डीएफएसओ की 2 और ये एईओ की 10, 6 है और नायब तहसीलदार की 35 वैकेंसीज इसके अंदर है, ठीक है। टोटल कितनी हो गई ये 95 पोस्ट है यहाँ पर टोटल, आपको ये ध्यान रहेगा। इसके अंदर अलग अलग कैटेगरी वाइज है, ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी को कौन सी पोस्ट यहाँ पर प्रोवाइड की गई है, तो ये आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, It is therefore requested to further necessary step for holding the competitive examination for the post may be taken as per relevant rules. अब यहाँ पर रूल्स क्या कहते हैं, अगर 2021 के अंदर इन वैकेंसीज को ऐड करेंगे, ये जो 95 वैकेंसीज हैं, अगर इनको 2021 की वैकेंसीज में ऐड करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, नोटिफिकेशन फिर से आउट करना पड़ेगा, क्योंकि नए बच्चों को भी फिर मौका देना है, क्योंकि ये वैकेंसीज 2022 की हैं और जो अभी इससे पहले ग्रेजुएट हुए हैं उनको भी मौका यहाँ पर देना पड़ेगा। तो फिर नोटिफिकेशन दोबारा से आएगा, फिर 24 जुलाई को पेपर नहीं होगा। लेकिन सरकार क्या चाहती है कि जो 2021 का पेपर है ये 24 जुलाई को ही हो जाए, इसका नोटिफिकेशन फिर से आएगा। जो इसका नोटिफिकेशन है 2022 का, इसका नया नोटिफिकेशन आएगा। ये डिमांड लेटर आ गया है, ये डिमांड कर दी है चीफ सेक्रेटरी ने, हरियाणा के सेक्रेटरी, हरियाणा सरकार के सेक्रेटरी ने किसको, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन के सेक्रेटरी को यहाँ पर जो है डिमांड लेटर भेज दिया। अब एचपीएससी की जिम्मेवारी है, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की जिम्मेवारी है कि वो जल्द से जल्द इसका नोटिफिकेशन आउट करे और इन भर्तियों को भरने का जो है, इन जो पोस्ट वैकेंट है इनको भरने का प्रोसेस जो है जल्द से जल्द स्टार्ट कर दीजिए। अब ये उनकी जिम्मेवारी है। अब आपके माइंड में आ रहा हो कि सर 2021 और 2022 का पेपर क्या पैरेलल चल सकता है? बिल्कुल बच्चों, ये पैरेलल चल सकता है। मतलब वीक में एक दिन तो 2021 का पेपर हो, अगले दिन 2022 का पेपर हो, ऐसा हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं। दूसरी चीज ये है, 2021 की वैकेंसी अगर कोर्ट में लटकी हुई है तो हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन 2022 का नोटिफिकेशन निकाल के इसका प्रोसेस स्टार्ट कर सकता है, इस वैकेंसीज को यहीं पर लटका रहने दे सकता है। तो ये एचपीएससी के हाथ में है। <clears throat> अब आपके माइंड में एक सिंपल सा क्वेश्चन है कि सर क्या ऐड होगी उसमें या नहीं होगी? बच्चों अगर ऐड होगी तो सबको दोबारा मौका मिलेगा फॉर्म भरने का, और जिसके जो है सिर्फ एक परसेंट चांसेस है ऐड होने के। अब क्या चांसेस, 99% चांसेस हैं कि इसका नया नोटिफिकेशन आएगा, तो 2022 के लिए नया नोटिफिकेशन आएगा। ये आप लोग याद रख लेना और इस चीज को नोट कर लेना और अपनी तैयारी को अभी से स्टार्ट कर दो। ये नोटिफिकेशन आपको जल्द ही अगस्त या अगस्त में देखने को मिल सकता है। अगस्त में आप लोगों को फॉर्म भरने का टाइम देखने को मिल सकता है। तो अब इसके लिए अगर आपको study material चाहिए होगी, अभी से आप जो तैयारी करेंगे तभी आप दूसरों से आगे निकल पाएंगे। Study material, question bank, test series, notes, short notes, अगर आपको ये चाहिए तो आप लोग हमारे फोन नंबर 9896160956 कर सकते हैं। और ये study material के यहाँ पर स्पेलिंग थोड़ी गलत है, आप लोग नोट कर लीजिएगा। यहाँ पर एक आर एक्स्ट्रा आ गया, यहाँ पर टाइपिंग में थोड़ी मिस्टेक होगी। Study material, notes, test series, question bank. Question bank बहुत जरूरी है। जितने ज़्यादा आप मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि कई बार क्या होता है आप लोग जो है notes पढ़ते रहते हैं, बुक्स पढ़ते रहते हैं, आपको चीज़ें याद नहीं होती, लेकिन क्वेश्चन बैंक से चीज़ें आपको डायरेक्ट याद होने लग जाएंगी, इस बात की गारंटी है। और इनमें से अगर आपको किसी भी चीज़ की जरूरत हो आप लोग हमारे फोन नंबर है 9896160956, इस पर आप लोग फोन करके पता कर सकते हैं। और आपकी क्या राय है, आपके क्या विचार हैं, आप लोग जरूर प्रकट कीजिए कमेंट बॉक्स में, अपनी राय बताइए, अपने विचार बताइए। कोई डाउट हो तो आप लोग हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। study material से संबंधित कोई भी डाउट हो तो आप लोग हमें मैसेज कर सकते हैं। Thank you so much, take care, bye bye. Information कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके बता दीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।